Good morning, good evening, good afternoon, hi everyone. जब भी आप देख रहे हो, आज मैं वापस से एक वीडियो लेके आया हूँ आपके लिए VACANCY से रिलेटेड। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप किसी भी डिसिप्लिन से हैं, किसी भी ब्रांच में हैं, माइनिंग की कंपनीज में अपना करियर बनाना चाहते हैं, क्योंकि माइनिंग की बहुत सारी कंपनीज है जिसमें बहुत सारा अलग-अलग स्ट्रीम का, फील्ड डिसिप्लिन का VACANCY निकलता है। ऐसे VACANCY से अपडेट रहने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो चलिए वापस से मैं एक VACANCY के बारे में बताने वाला हूँ। आज ये जो VACANCY है वो Odisha Coal, just a second, Odisha Coal and Power Limited के द्वारा निकाला गया है, जो कि गवर्नमेंट ऑफ उड़ीसा की कंपनी यानी एक स्टेट गवर्नमेंट की कंपनी है, जिसका हेडक्वार्टर भुवनेश्वर में पड़ता है। ये बेसिकली एक स्टेट पीएसयू में आता है और जेवी भी है, यानी कि जॉइंट वेंचर वाली कंपनी भी है, जिसका basically power generation corporation limited OPGC और ओसीपीएल दोनों का जेवी किया हुआ है, Odisha hydro power corporation limited, इन तीनों के साथ। तो बेसिकली इसका सुंदरगढ़ डिस्ट्रिक्ट में कोल ब्लॉक लिया गया है, मनोहरपुर कोल ब्लॉक नाम है उसका, सुंदरपुर डिस्ट्रिक्ट जो कि उड़ीसा का एक डिस्ट्रिक्ट है, उस जगह पे 60 M T P A peak rated capacity के लिए, तो उसके लिए माइनिंग ऑपरेशन स्टार्ट हो चुकी है और उसको अब इंटीग्रेट करना चाह रही है। इंटीग्रेट का मतलब और बढ़ाना चाह रही है, तो उसी के लिए VACANCY निकाला गया है। कोल का उड़ीसा OCPL के पास ऑलरेडी ब्लॉक है, उसमें लंबा टाइम से काम चल रहा है, अब उसको और एक्सटेंड करना चाहती है या मैन पावर स्टेचुरी पर्सन का जरूरत है। तो परमानेंट पोजीशन है, सबसे पहली बात कि ये क्या पोजीशन है, परमानेंट पोजीशन है, यानी कि जो परमानेंट है, यानी हमेशा हमेशा के लिए रेगुलर जॉब है, है ना। तो ये एक बहुत अच्छी बात है। इसके बाद यहाँ पे इंडियन सिटीजन लिखा हुआ है, यानी ऐसा नहीं लिखा है कि उड़ीसा के ही लोग अप्लाई कर सकते हैं, बाकी आगे टर्म्स एंड कंडीशन पढ़ेंगे तो ज़्यादा स्पष्ट हो जाएगा। तो परमानेंट पोजीशन है और इंडियन सिटीजन यानी भारत में कोई भी है वो अप्लाई कर सकते हैं, ये काफ़ी अच्छी बात है। बाकी पोस्ट की अगर मैं बात करूँ कि कौन-कौन से पोस्ट का VACANCY निकला है, तो हेड ऑफ द माइंस का जो कि ई एट ग्रेड में आता है एक VACANCY है, असिस्टेंट मैनेजर सर्वे का ई वन ग्रेड वाला एक VACANCY है, assistant manager chemistry E one grade वाला एक VACANCY है, असिस्टेंट मैनेजर फाइनेंस का ई वन ग्रेड वाला एक VACANCY है और ऑफिस असिस्टेंट अकाउंट्स का डब्ल्यू थ्री ग्रेड आता है आपका, इसमें टोटल दो VACANCY है, ठीक है। बाकी टोटल VACANCY यहाँ पे छः दिखा रहा है। बाकी इसको स्क्रॉल करते हैं तो सबका पेमेंट लिखा हुआ है कि क्या आपको पे स्केल दिया जाएगा, ठीक है।
ये मार्केट बेस्ड सैलरी स्ट्रक्चर दिया हुआ है, है ना। छप्पन हज़ार एक सौ से लेकर एक लाख इकहत्तर सतहत्तर हज़ार पाँच सौ तक ये तीन पोस्ट के लिए assistant manager survey, chemistry, finance तीनों के लिए है। और ऑफिस असिस्टेंट की बात करें छब्बीस हज़ार चार सौ से तिरासी हज़ार छः सौ रुपया दिया जाएगा। बाकी इसमें एक्सपीरियंस का भी कुछ मैटर है, चलिए वो भी हम लोग क्लियर स्पष्ट रूप से देखते हैं। ठीक है, अलाउंस एंड सर्विसेज के बारे में बोला गया है कि डीएनएस अलाउंसेस होता है, कन्वीनियंस एक्सपेंसेस, एचआरए होता है, मेडिकल फैसिलिटी है, सेल्फ का भी, डिपेंडेंट का भी, फैमिली का भी, सबका दिया जाएगा। ग्रेजुएटी है, सीएमपीएफ है, जो कि कंपनी का रूल है उसके हिसाब से दिया जाएगा। तो मतलब एक अच्छा खासा जॉब है, सरकारी जॉब है और अच्छा सैलरी वैलरी सब कुछ सही है, है ना। तो आप आराम से कर सकते हैं। सीटीसी कंपनी का टाइम टू टाइम होते रहता है, तो सही कंपनी है, अच्छी कंपनी है। बाकी हेड ऑफ द माइंस, सबसे पहले आप पोस्ट की बात करते हैं, कौन भर सकते हैं। तो हेड ऑफ द माइंस में भर सकते हैं जिसके पास बैचलर डिग्री है या फिर कोई इंजीनियरिंग का डिग्री है, यानी बी किए हुए हैं, इक्विवेलेंट है। साथ ही साथ फर्स्ट क्लास माइन मैनेजर का सर्टिफिकेट है कोल में, और फर्स्ट क्लास कैरियर एकेडमिक है। मतलब कि ये हुआ कि अगर आप मान लीजिए बीटेक किए थे, उसके बाद आपने एमटेक किया था, तो बीटेक का ओवरऑल आपका फर्स्ट क्लास डिस्टिंक्शन होना चाहिए। फर्स्ट क्लास का मतलब 75% से ऊपर होता है तो डिस्टिंक्शन हो जाता है, 65% से ऊपर परसेंटेज आपका होना चाहिए थ्रू आउट ऑल द एकेडमिक्स। इसी तरह एमटेक में अगर आप किए हैं तो भी आपका 65% से ऊपर होना चाहिए थ्रू ऑल द एकेडमिक्स। तो यहाँ पे फर्स्ट क्लास बोला गया है, कैरियर होना चाहिए, तो मतलब परसेंटेज भी यहाँ पे मैटर करता है कॉलेज वाला। अब आते हैं एक्सपीरियंस पे। तो इसेंशियल एक्सपीरियंस में बोला गया है कि 22 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, 22 साल का, चाहे आप सेंट्रल गवर्नमेंट हो, स्टेट गवर्नमेंट हो, कोई पीएसयू हो या फिर लीडिंग प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन हो, उसमें अगर आपने काम किया है तो 22 साल का तजुर्बा होना चाहिए, जिसमें से 5 साल का तजुर्बा, कम से कम 5 साल का तजुर्बा लीडरशिप पोजीशंस इन कोल माइंस में होना चाहिए, और must have work for at least 10 years in middle management level role in coal mines like mine agent, manager in post में अगर आपने काम किया है तो अप्लाई कर सकते हैं। यानी 22 साल का तजुर्बा में भी 5 साल का ऐसा होना चाहिए जिसमें आप माइनिंग सेक्टर में काम किए हो मिनिमम, और 10 साल आप मिडिल मैनेजमेंट के रोल प्ले किए हो, जैसे माइन एजेंट और बहुत सारे जो पोस्ट होते हैं उसमें अगर आपने काम किया है तो अप्लाई आप कर सकते हैं। बाकी इसमें डिजायरेबल भी कुछ कुछ बातें लिखी हुई है कि अगर आप coal mine planning, scheduling, project implementation, operation maintenance, इनसे रिलेटेड काम किए हुए हैं तो आपको थोड़ा सा प्रेफरेंस दिया जाएगा। इसमें बहुत सारी चीज़ें आती हैं जैसे माइन इकोनॉमिक्स है, लैंड एंड रेवेन्यू है, इन्वायरमेंट जनरल मैनेजमेंट है, एसोसिएशन एसोसिएटेड एक्टिविटीज़ है। तो ये सब में अगर आप किए हैं तो फिर आपको डिजायरेबल यानी कि वरीयता दी जाएगी। अब आते हैं सेकेंड पोस्ट पे जो है असिस्टेंट मैनेजर सर्वे का। इसमें बोला गया है कि डिप्लोमा इन माइन सर्वे है या फिर माइनिंग इंजीनियरिंग आपने किया हुआ है कोई रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से, साथ ही साथ आपके पास सर्वे सर्टिफिकेट ऑफ कॉम्पिटेंसी है डीजीएमएस के द्वारा जो दिया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए एक चीज़ और है, यहाँ पे स्पष्ट नहीं किया है कि सर्वे सर्टिफिकेट कोल वाला चाहिए या मेटल वाला चाहिए। यहाँ पे बोला गया है कि survey certificate of competency in mining survey, mining survey from DGMS। Mining survey में कोल वाला भी आता है, मेटल वाला भी आता है। तो यहाँ पे कोल वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, मेटल वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। बाकी यही कंडीशन है कि फर्स्ट क्लास आपका क्या एकेडमिक रिकॉर्ड होना चाहिए, फर्स्ट क्लास सर्टिफिकेट नहीं मांग रहा है, मतलब 65% से ऊपर एकेडमिक रिकॉर्ड आपका होना चाहिए। <clears throat> सॉरी, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे एसेंशियल एक्सपीरियंस के बारे में बात करें तो बोला गया है should have minimum 2 year of post qualification experience, work experience, central government, state government और प्राइवेट पीएसयू। मतलब कुल मिलाकर के बहुत ही कम एक्सपीरियंस माना है असिस्टेंट मैनेजर सर्वे के लिए, सिर्फ 2 साल का, सिर्फ 2 साल का एक्सपीरियंस मांगा है। ये आपको थोड़ा देखने वाली बात है क्योंकि ये जनरली होंगे बहुत से लोगों का, तो आप अप्लाई ज़रूर कीजिएगा। बाकी यहाँ पे डिज़ायरेबल में क्या बोला है, एडिक्वेट नॉलेज होना चाहिए, एक्सपीरियंस होना चाहिए, डिटेल मैपिंग, मैथमेटिकल मेजरमेंट में multiple aspect of mining operation, maintenance and calibration of survey instrument, designing emergency, वो कुल मिलाकर के सर्वे वाला काम वाम किए हैं, जानकारी आपका है तो आप कवर कर सकते हैं। जिनके पास 2 साल का एक्सपीरियंस हो, अभी से बात उनके पास इन चीज़ों का नॉलेज होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं असिस्टेंट मैनेजर केमिस्ट्री पे। तो ये ट्रेड में बोला गया है एमएससी केमिस्ट्री होना चाहिए, फर्स्ट क्लास रिकॉर्ड यानी कि आपका 65% से ऊपर हर इसमें एमएससी में होना चाहिए, बीएससी में होना चाहिए, ये बोला गया है। 2 साल का एक्सपीरियंस चाहिए, ठीक है। बाकी बोला गया है कि एनएबीएल प्रोसीड्यूर के बारे में आपको नॉलेज होना चाहिए, यूनिवर्सल टेस्टिंग मशीन्स जो होते हैं, स्पेक्ट्रोमीटर, माइक्रोस्कोप होते हैं, टेस्टिंग मशीन्स होते हैं, ठीक है, एडरेंस है, क्यू आई स्टैंडर्ड है, इन चीज़ों के बारे में नॉलेज आपको होना चाहिए, ठीक है। बेसिकली केमिस्ट्री वाला सब टर्म्स है। आते हैं असिस्टेंट मैनेजर फाइनेंस के ऊपर। असिस्टेंट मैनेजर फाइनेंस जो है इसके लिए कौन अप्लाई कर सकते हैं, जो एसोसिएट है, जो फेलो मेंबर है आईसीएआई का या आईसीडब्ल्यूएआई का अगर कोई आप मेंबर है तो अप्लाई कर सकते हैं असिस्टेंट मैनेजर फाइनेंस वाला वैकेंसी। क्वालिफिकेशन में इसमें बोला 2 साल का तजुर्बा आपको होना चाहिए अकाउंटिंग, ऑडिटिंग, टैक्सेशन का, किसी भी गवर्नमेंट कंपनी, सरकारी कंपनी, सेंट्रल गवर्नमेंट का, प्राइवेट का, रेपुटेड हाउस जो बोलते हैं जिसको हम लोग। इसके बाद बोला गया है कि अगर कोयला माइनिंग में या एनर्जी सेक्टर में आप काम किए तो आपको डिजायरेबल दिया जाएगा, यानी पोस्ट प्रेफरेंस दिया जाएगा। ऑफिस असिस्टेंट अकाउंट्स की बात करें तो जनरल ग्रेजुएशन वाले अप्लाई कर सकते हैं, जनरल ग्रेजुएशन वाले, बीएससी हो, बीए हो, बीकॉम हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, अप्लाई कर सकते हैं। बीटेक भी किए हैं तब भी अप्लाई कर सकते हैं इसमें। लेकिन यहाँ पे इसेंशियल क्वालिफिकेशन बोला गया है कुछ, क्या बोला गया है कि 1 साल का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है।
पोस्ट क्वालिफिकेशन वर्किंग एक्सपीरियंस किसमें भैया, तो maintaining day to day book of accounts in accounting package like Tally E R P nine, Tally Prime, Tally S I P. मतलब कुल मिलाकर के कंप्यूटर में एक सॉफ्टवेयर होता है टैली, उसमें आप काम किए हो, कम से कम ऐसा एक साल का तजुर्बा आपका होना चाहिए। इसके बाद बोला गया है कि बी आर एस बनाना, जनरल लीडर, ट्रायल बैलेंस, ये सब बनाना आना चाहिए। मतलब कुल मिलाकर के अकाउंट वाला हिसाब किताब है, है ना, आदमी का हाजिरी वाजिरी सब रिकॉर्ड करना, पैसा कौड़ी जोड़ना घटाना, बैलेंसिंग करना, ये सब चीज़ के बारे में आपको अच्छा खासा नॉलेज होना चाहिए। बाकी डिजायरेबल में भी बोला गया है कि भैया अगर एक्सपर्टीज़ हैं आप मंथली और एनुअल जीएसटी भरने के लिए, GST return, quarterly return, quarterly TDS जो होता है, ठीक है, तो ये सब चीज़ के बारे में आपको नॉलेज है, ऑडिट ऑडिट करने का जानकारी है, बैंक एफआई सब स्टेचुरी बॉडीज़ के बारे में आपको नियम पता है, तो आपको ज़्यादा प्रेफरेंस दिया जाएगा, ठीक है। <clears throat> चलिए, बाकी इसमें बोला गया है कुछ जनरल टर्म्स एंड कंडीशन है कि सबका सब आपका अप्रूव्ड डिग्री होना चाहिए, फुल टाइम वाले अप्लाई कर सकते हैं, है ना, पार्ट टाइम वाले अप्लाई नहीं कर सकते हैं, डिस्टेंस वाले अप्लाई नहीं कर सकते हैं, यहाँ पे स्पष्ट लिख दिया गया है। बाकी की स्केल में यही बोला गया है, बेकार का चीज़ है, वर्क आपका कम्युनिकेशन स्किल अच्छा होना चाहिए, इंटरप्रिटेशन स्किल अच्छा होना चाहिए, ठीक है, इथिक, प्रोफेशनल, ये सब कुछ बोला गया है। कैंडिडेट का एज 21 साल से कम नहीं होना चाहिए, 21 साल से ज़्यादा होना चाहिए, यहाँ पे बोला गया है, है ना। बाकी अपर एज लिमिट के बारे में आगे बताया गया है। बाकी यहाँ पे बोला गया है रिजर्वेशन जो होगा S C S T, ex serviceman, P W B D, women, ये आपका स्टेट गवर्नमेंट का जो नियम है इसके हिसाब से होगा। तो यहाँ पे एक चीज़ समझिएगा, अगर आप मान के चलते हैं कि झारखंड से आते हैं, ठीक, आपके पास ओबीसी का नॉन क्रीमी लेयर वाला सर्टिफिकेट है, तो ये वाला यहाँ पे वैलिड नहीं होगा, क्योंकि स्टेट गवर्नमेंट का यहाँ पे नॉर्म्स अलग है। स्टेट गवर्नमेंट यानी उड़ीसा गवर्नमेंट की बात मैं कर रहा हूँ, उड़ीसा के जो निवासी होंगे वो जो अपना एसबी सर्टिफिकेट बनाएंगे, स्टेट वाला जो बनाएंगे सर्टिफिकेट, वही वाला वैलिड है। अगर आप ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर में आते हैं तो फिर आपको अनरिजर्व कैटेगरी में अप्लाई करना पड़ेगा। तो यहाँ पे स्पष्ट तौर पे ये सब चीज़ें लिख दी गई है कि स्टेट गवर्नमेंट वाला ही अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। बाकी बोला गया है कि अगर एक से ज़्यादा कैटेगरी में आते हैं तो आपको एक ही का ही बेनिफिट मिलेगा, ज़्यादा का बेनिफिट नहीं मिलेगा, ठीक है। वोमेन कैंडिडेट जो है वो आपका S C S T category से हैं तो उसको कास्ट सर्टिफिकेट भी जमा करना पड़ेगा, मैरिज सर्टिफिकेट भी देना पड़ेगा। Marriage certificate is not accepted caste certificate की जगह पे। सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बोला गया है कि पीआई होगा, यानी पर्सनल इंटरव्यू लिया जाएगा, ठीक है। और पर्सनल इंटरव्यू के बेसिस पे और आपका जो क्वालिफिकेशन होगा, एक्सपीरियंस होगा, उसी के बेसिस पे एक लिस्ट निकाला जाएगा। फिर उस लिस्ट में अगर आपका नाम आता है तो फिर आप एलिजिबल हैं जॉब के लिए।
मेडिकल फिटनेस का एग्जाम लिया जाएगा, यानी कि मेडिकल जांच होगा। जब आप इंटरव्यू निकाल लेंगे उसके बाद फिर आपको एक जगह पे प्लेसमेंट कर दिया जाएगा। प्लेसमेंट से पहले आपका एक प्रोबेशन पीरियड होगा। प्रोबेशन पीरियड का मतलब एक साल का पूरा पूरी प्रोबेशन पीरियड होता है। उस टाइम में आपको सिखाया पढ़ाया ट्रेनिंग भी दिया जाता है और प्रोबेशन पीरियड में कुछ नॉर्म्स आपके ऊपर एप्लीकेबल होते हैं, बहुत सारे अलाउंसेस आपको नहीं मिलते हैं। तो ये प्रोबेशन पीरियड एक साल का कम से कम यहाँ पे कंपनी में आपको रखा जाएगा। हाउ टू अप्लाई में बोला गया है ऑनलाइन जाके आपको अप्लाई करना है W W W dot O C P L dot O R G dot in में, ठीक है। लास्ट डेट की मैं बात करूँ कि कब तक आप अप्लाई कर सकते हैं, तो लास्ट डेट है आपका तेईस ग्यारह दो हज़ार बाईस तक। तो अभी अच्छा खासा डेट है, अप्लाई कर दीजिएगा। फॉर्म भरना स्टार्ट हो चुका है, जाके फटाक से फॉर्म भर लीजिए अगर इसमें से कोई भी पोस्ट के लिए आप एलिजिबल हैं तो। बाकी फॉर्म भरने का इंस्ट्रक्शन इसमें दिया हुआ है, ठीक है। बाकी बोला गया है कि अगर आप ये फॉर्म को भरते हैं तो downloaded application with self attested photocopy of all the document in support of the information given by the candidate in their online application should reach. कुल मिलाकर के बोला गया भैया फॉर्म भरने के बाद फॉर्मवा का जो भर लीजिएगा तो प्रिंट आउट निकालिएगा फॉर्म वाला, है ना, फाइनल जो एक्नॉलेजमेंट होता है उसको प्रिंट निकालिएगा। उसके बाद जितना डॉक्यूमेंट आपका लेवल का है, जो डॉक्यूमेंट आप अपलोड किए हैं, है ना, एक्सपीरियंस अपलोड किए होंगे, क्वालिफिकेशन अपलोड किए होंगे, डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ दिए होंगे, कास्ट सर्टिफिकेट जमा किए होंगे, अगर इसमें से जो जो आप दिए हैं वो वो आपको जेरेक्स करना है और उसके बाद उसमें सेल्फ अटेस्टेड करना है। सेल्फ अटेस्टेड लिखा हुआ है, ध्यान रखिएगा, सेल्फ अटेस्टेड यानी खुद से आपको साइन करना है उसमें हर डॉक्यूमेंट का जेरेक्स में। उसके बाद वो आपको एक एड्रेस में पोस्ट करना है। वो एड्रेस क्या है, general manager C and C A, Odisha coal and power limited, zone A, ground floor, Fortune Fortune Towers, अच्छा फॉर्च्यून टावर चंद्रशेखरपुर भुवनेश्वर, यानी कि मेन भुवनेश्वर में ही पड़ता है ये फॉर्च्यून टावर। मेरे को दिमाग में आ रहा है शायद जयदेव के आसपास में ही है फॉर्च्यून टावर। तो बेसिकली ये भुवनेश्वर में ही पड़ता है, मेन सिटी में है। अगर आपका यहाँ पे पोस्टिंग होता है तो देखिए, बाकी तो कुल ब्लॉक में ही भेजा जाएगा, लेकिन जो अकाउंट वाले हैं उनको मे बी हेड ऑफिस में दिया जा सकता है। बहुत अच्छा लोकेशन है, अगर यहाँ क्वार्टर मिल जाता है तो लाइफ सेट है आपका। भुवनेश्वर यहाँ पे पूरा जो एड्रेस दिया हुआ है इस एड्रेस पे आपको पोस्ट करना है, ठीक है। और जो पोस्ट होगा वो आप कोशिश कीजिएगा कि जल्दी से जल्दी भेजिएगा, सात बारह दो हज़ार बाईस से पहले ये पहुंचना चाहिए, यानी कि फॉर्म भरने के बाद आराम से आप भेज सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। काफ़ी लंबा टाइम आपको दे दिया गया, लेकिन भरने के बाद तुरंत भेज दीजिएगा, कभी-कभी टाइम लग जाता है। बाकी यहाँ पे बोला गया है कि भैया जिसको भी बुलाया जाएगा पीआई के लिए, पर्सनल इंटरव्यू के लिए, उसको पैसा कोड़ी दिया जाएगा, यानी कि आने का खर्चा दिया जाएगा और जाने का खर्चा का इसमें कोई जिक्र नहीं किया गया है। फार फेयर कम्युनिकेशन एड्रेस में भी आने जाने का दिया जाएगा, आने जाने दोनों का दिया जाएगा, सॉरी।
तो क्या क्या है इसका हिसाब किताब मैं समझाता हूँ। अगर आप ई सेवन ग्रेड या ऊपर के ग्रेड है, यानी E seven grade, E eight grade में अप्लाई कर रहे हैं, तो आपको इकोनॉमी एयर क्लास दिया जाएगा। यानी कि जो फ्लाइट का टिकट होगा इकोनॉमी का, इकोनॉमी का टिकट फ्लाइट का जिस जगह से आप बैठ रहे हैं, फॉर एग्जांपल आप रांची से बैठ रहे हैं भुवनेश्वर के लिए, तो आपको लगभग तीन हज़ार पैंतीस सौ रुपया के आसपास टिकट पड़ता है, तो वो टिकट का फेयर दिया जाएगा, ठीक है। इसके बाद अगर आप ई वन ग्रेड से ई सिक्स ग्रेड के बीच में आ रहे हैं तो आपको सेकंड क्लास एसी या बस का फेयर दिया जाएगा। बस जो होगा वो आपका एसी वाला बस होगा, उसका फेयर यहाँ पे दिया जाएगा। ई वन ग्रेड से ई सिक्स ग्रेड के बीच में अगर आ रहे हैं तो सेकंड क्लास एसी या फिर बस का फेयर, ठीक। और अगर डब्ल्यू थ्री ग्रेड में आ रहे हैं तो आपको स्लीपर क्लास का ट्रेन का दिया जाएगा और बस फेयर दिया जाएगा। ये जो बस फेयर होगा वो जनरल वाला होगा, ये एसी वाला बस का फेयर नहीं होगा, जनरल वाला होगा। तो ये आपको अगर पर्सनल इंटरव्यू में बुलाया जाता है तब दिया जाएगा, पहले नहीं दिया जाएगा। पर्सनल इंटरव्यू में बुलाया जाता है, आप हो सकता है आपको अपना पॉकेट से खर्चा करके आना पड़े, पूरा बिल लेके आना पड़ेगा आपको। उसके बाद आप बिल को दिखाते हैं, साइन कराते हैं, तो फिर उस कंडीशन में आपको बिल का पैसा पूरा दे दिया जाएगा अकाउंट में, ठीक है। चलिए, तो बाकी यहाँ पे लास्ट में मैं एक बार रिकेप कर देता हूँ। डॉक्यूमेंट मतलब ऑनलाइन एप्लीकेशन दो तारीख से स्टार्ट है, दो नवंबर से। लास्ट डेट जो है वो तेईस नवंबर तक है और एप्लीकेशन भेजने का डेट सात बारह दो हज़ार बाईस तक है। तो जल्दी कीजिएगा अगर आप इनमें से कोई भी पोस्ट के लिए एलिजिबल है तो। कहाँ पे भेजना है देखिए यहाँ पे एड्रेस भी फिर से लिख दिया गया। अगर आपको कोई क्वेरी है, अगर आपको कोई सवाल है तो इस टेलीफोन नंबर पे कॉल करके आप पूछ सकते हैं। दस बजे से पाँच बजे तक वर्किंग डे में, यानी संडे हॉलीडे को छोड़ के बाकी दिन भर सकते हैं। आपको अगर और भी कोई जानकारी चाहिए तो आप ईमेल करके भी पूछ सकते हैं, H R D at the rate O P C L O C P L dot O R G dot in पर ये आपका एड्रेस है जिसमें आपको भेजना है। आई होप ये वीडियो आपके काम का होगा। बहुत ही डिटेल में मैंने बताया है कैसे कैसे अप्लाई करना है। अगर आप माइनिंग डिसिप्लिन के नहीं हैं बट माइनिंग में करियर बनाना चाहते हैं, क्योंकि बहुत सारी माइनिंग की बड़ी बड़ी कंपनी है, इसमें अदर अदर पोस्ट वाले बहुत कम कंपटीशन होता है, तो अगर अप्लाई करना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि ये माइनिंग सेक्टर में जितनी भी कंपनीज होती है उससे रिलेटेड वीडियो मैं बनाता रहता हूँ, चाहे कंपनी छोटी हो, बड़ी हो, प्राइवेट हो, पीपीपी मोड पे हो, कोई भी कंपनी हो, मैं उस पर वीडियो बनाता हूँ। आप उस वीडियो को देखिएगा तो आपका करियर में ग्रोथ आने के चांसेस है, क्योंकि बहुत सारी वैकेंसी के बारे में लोगों को पता नहीं होता है। मेरा मकसद है लोगों तक ये वैकेंसीज को पहुँचाना। तो मिलते हैं अगली किसी और वीडियो में, तब तक के लिए keep watching, keep supporting, till then जय हिंद।